आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हरी मिर्च की बहुत ही टेस्टी और बहुत ही नए तरीके के अचार की रेसिपी, और साथ ही मैं आपको दो ऐसे नए तरीके बताऊंगी जिसकी वजह से ये टेस्टी तो होगा ही, आप इसको लंबे समय तक के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं, चाहे तो 2 साल 3 साल के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। और डेफिनेटली आपको ये दोनों ही तरीके बहुत पसंद आएंगे, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और एक साथ में घंटी आएगी उसको भी दबा लीजिएगा, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगी तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। और ये बिल्कुल ही फ्री है, तो जल्दी से कर लीजिए। इस हरी मिर्च के अचार बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये हरी मिर्च ली है। ये जो मिर्च है वो मीडियम तीखी होती है, आप इसकी जगह पे ज़्यादा तीखी वाली मिर्च भी ले सकते हैं या फिर कम तीखी वाली भी ले सकते हैं। और दूसरे तरीके का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये ज़्यादा तीखी वाली हरी मिर्च का यूज़ किया है। अब इन दोनों हरी मिर्च को मैंने बढ़िया से धो लिया है और किसी भी टॉवेल पे अच्छे से पोंछ लिया है, बिल्कुल नमी नहीं होनी चाहिए। आप चाहे तो इसको थोड़ी देर के लिए धूप में भी सुखा सकते हैं, लेकिन अगर धूप नहीं है तो आप इसको पंखे के नीचे भी टॉवेल में लपेट के रख सकते हैं, जिससे कि इसमें जो नमी है वो निकल जानी चाहिए, तभी आप इसको लंबे टाइम तक स्टोर कर पाएंगे। अब हम इसके जो डंठल हैं, ये स्टेम्स, इसको तोड़ के लेंगे। हमने ये हरी मिर्च के डंठल तोड़ लिए हैं, आप देख सकते हैं। और अब हम इनको काट लेते हैं अपने मनपसंद शेप में। तो मैं इनको दो टुकड़ों में काटूंगी, बीच से भी चिरा लगाते हुए। और ये जो हरी मिर्च है इनको भी मैंने अच्छे से धो करके सुखा लिया है और इनके भी डंठल तोड़ करके काट लेंगे। तो ये देखिए, जो बड़ी वाली हरी मिर्च थी, जो मीडियम तीखे थे, उनको मैंने बीच से काटते हुए इस तरीके से 4 टुकड़ों में कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम इनके जो बीज है ना मोटे मोटे, इनको हमें निकाल लेना है, क्योंकि जब ये अचार बन के तैयार होगा तो ये जो बीज है ना वो कलर में डार्क हो जाएंगे, मतलब भूरे भूरे कलर के हो जाएंगे और देखने में भी उनका लुक ख़राब हो जाएगा और खाने में भी। तो ये जो मोटे बीज है ना उनको हम निकाल के लेंगे। तो सारे बीज हम इस तरीके से निकाल लेते हैं। एक दो बीज रह जाए तो कोई बात नहीं है। मैंने इसमें से सारे बीज निकाल लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब आप चाहें तो इसको थोड़ी देर के लिए सूती कपड़े पर डाल करके धूप में रख सकते हैं, जिससे कि अगर नमी हो तो वो निकल जाए। तो हम इसको अभी साइड में रख लेते हैं और बनाते हैं मसाला। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लहसुन लिया है और लहसुन की कलियों को मैंने पूरा एक पोती लहसुन को अच्छे से छील लिया है और इसको हम डाल देंगे किसी भी छोटी सी ओखली में। और इसको हमें दरदरा सा कूट के लेना है। आप चाहे तो ग्राइंडर जार में भी अच्छे से ग्राइंड कर सकते हैं। आप चाहे तो लहसुन के साथ अदरक भी ऐड कर सकते हैं, या फिर अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है डालना, लेकिन अगर डालेंगे तो टेस्ट के साथ साथ इसका खुशबू भी बहुत बढ़ेगा। अब मसाला बनाने के लिए तवा गरम कर लेंगे और उस पर डालेंगे 1 टेबलस्पून के करीब में मोटी सौंफ लिया है, आप बारीक भी ले सकते हैं।
1 टेबलस्पून के करीब में जीरा डालेंगे, साथ ही 1 छोटी चम्मच अजवाइन और आधी छोटी चम्मच के करीब में मेथी दाना डालेंगे, क्योंकि मेथी दाना हमें ज़्यादा नहीं डालना है। ज़्यादा मेथी दाना डालेंगे तो जो हमारा मसाला है वो बहुत तीखा हो जाएगा और कड़वाहट आ जाएगी उसमें। स्पेशली हम मिर्च के अचार में जो मेथी दाना है वो कम डालेंगे। अब हम इनको अच्छे से 2 मिनट के लो फ्लेम पे भून लेंगे। बस इनके अंदर से नमी निकल जाए और ये हल्के से करारे हो जाए। तो इनको भून लिया है मैंने। गैस का फ्लेम बंद करके इनको ठंडा कर लेंगे और ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे। देख सकते हैं आप, हमने इनको ग्राइंड कर लिया है और हल्का सा दरदरा ही रखा है। कभी भी अचार का मसाला बनाएं तो मसाले को हल्का दरदरा ही रखें, बहुत बारीक ना करें। अब जो हमने हरी मिर्ची काट के ली थी इसमें हम डालेंगे सबसे पहले लहसुन को जो हमने कूट के तैयार किया था वो हम डाल देंगे। आप लहसुन का रेडीमेड पेस्ट नहीं डालना है, आपको घर में ही बनाकर डालना है, क्योंकि उस पेस्ट में काफ़ी सारी चीज़ें मिक्स होती हैं लहसुन के साथ। अब जो मसाला हमने तैयार किया था वो हम इसमें डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम मिर्च के लिए ये मसाला बनाया था। साथ ही हल्दी पाउडर डाल देंगे 1 छोटी चम्मच, 1 टेबलस्पून के करीब में नमक डाल देंगे। और अब लिया है मैंने सरसों पाउडर। ये सरसों के दानों को मैंने दरदरा पीस के लिया है, इनको रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बस मैंने इनको दरदरा इस तरीके से ग्राइंड करके लिया है स्पेशली अचार के लिए। तो इसको मैं इसमें 2 टेबलस्पून डाल दूँगी। अब हमने लिया है यहाँ पर हींग, 1/4 छोटी चम्मच के करीब में, किसी भी ब्रांड की आप ले सकते हैं। और अगर हींग का टेस्ट नहीं पसंद है तो आप ना डालें। 3 नींबू ले लिया है और इसके हम काट करके रस निकाल लेते हैं और इस रस को हमें छान करके इसके अंदर डालना है, बीज और रेसे नहीं डालने हैं इसके। तो छान करके हम नींबू का रस डाल सकते हैं। नींबू की जगह पे आप विनेगर भी यूज़ कर सकते हैं और अगर विनेगर ले रहे हैं तो 1 टेबलस्पून विनेगर डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर लिया है हल्का गुनगुना करके सरसों का तेल। ये मैं इसमें 3 से 4 टेबलस्पून डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आप चाहें तो बिना तेल का भी इसको बना के तैयार कर सकते हैं। और तेल डालने के बाद अब हमें ये सारे मिक्सचर को अच्छी तरीके से मिलाना है किसी भी सूखे चम्मच या स्पैचुला की मदद से। ऊपर नीचे कर ले सारे मसाले ताकि मिर्च के ऊपर कोट हो जाए। और ये हमारा तैयार है। आप इसको सूखे और साफ़ कांच के कंटेनर में भर के रखें और इसको 1 से 2 दिन के बाद इनको चलाते रहें सूखे चम्मच से ताकि ये ऊपर नीचे होते रहें और अच्छे से पक सकें। आप चाहे तो इसको अभी से भी खा सकते हैं, लेकिन इसको 2 से 3 दिन तक अच्छे से पकने देने के बाद खाने से सारे मसालों का टेस्ट बढ़िया से आता है। तो आप इसको सूखे जार में रखें और 2 से 3 दिन तक इसको धूप में रख सकते हैं। लेकिन अगर धूप नहीं है तो आप इसको रूम में भी रख सकते हैं और बीच-बीच में चलाते रहें, नमी नहीं जाने दें और इसको स्टोर करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिएगा। चलिए हम दूसरे तरीके का अचार बता देती हूँ। यहाँ पर मैंने 100 ग्राम के करीब में हरी मिर्च लिए हैं। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसको हमने अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया है। ये बहुत ही ज़्यादा तीखे वाले हरी मिर्च मैंने लिए हैं।
और इनको हमें कुछ इस तरीके से काटना है, 4 टुकड़ों में काटना है, लेकिन ये टुकड़े अलग नहीं करने हैं, इनके जो सिरे हैं वो एक साथ जुड़े रहने चाहिए इस तरीके से। देखिए ऐसे ही काटना है और इनके बीज नहीं निकालने हैं। आप इनको काटते समय ग्लव्स का यूज़ करें। ये देखिए हमने इनको काट के तैयार कर लिया है। अगर आप ज़्यादा मात्रा में काट रहे हैं तो ग्लव्स का यूज़ ज़रूर करें, नहीं तो हाथों में जलन भी हो सकती है। मिर्च हमारे तैयार हैं। अब चलिए हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। जो मिर्च मोटे हैं उनको मैंने 4 टुकड़ों में काटा है, जो ज़्यादा पतले हैं उनको सिर्फ 2 टुकड़ों में ही मैंने काट के रख लिया है। ये देखिए मसाला तैयार करने के लिए एक छोटी सी कटोरी लेंगे और इसी में हम मसाला तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1 छोटी चम्मच के करीब में भुना हुआ जीरे का पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और 1 छोटी चम्मच के करीब में गरम मसाला पाउडर डालेंगे। नमक डाल देंगे 1 छोटी चम्मच। और अब लिया है मैंने विनेगर 1 टेबलस्पून के करीब में। आप एप्पल साइडर या फिर वाइट विनेगर भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एप्पल साइडर विनेगर का यूज़ किया है, आप कोई भी ब्रांड की ले सकते हैं। और विनेगर डालने के बाद से 1 टेबलस्पून के करीब में सरसों का तेल डाल लेंगे। ये देखिए, और इनको अच्छे से मिला लेंगे। मैं ये सारे मसालों की लिस्ट जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, आप वहां पर जाकर के नोट कर सकते हैं। मसाला हमारा तैयार है। अगर आप ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो ये सारी क्वांटिटीज़ को आप दुगना करके बना सकते हैं। तो ये हमारा मसाला तैयार है और इन हरी मिर्च के अंदर हम ये मसाले को भर लेंगे। ये देखिए, तो चम्मच की मदद से हम भर लेते हैं। ये देखिए अच्छी तरीके से भरना है और इनको हम रखते जाएंगे एक अलग बर्तन में। बर्तन सूखा हो इस चीज़ का ध्यान रखें, बिल्कुल भी नमी नहीं जानी चाहिए किसी भी अचार को बनाते समय। तो सारे मसाले हम इस तरीके से मिर्च में भर लेंगे। ये देखिए, और इनको रखते जाएंगे। तो सारे मसाले को हमने मिर्च के अंदर भर लिया है और आप देख सकते हैं ये तैयार है। आप चाहे तो बचा हुआ तेल इसके ऊपर से डाल सकते हैं, अगर नहीं डालना चाहते हैं तो इस तरीके से भी आप इसको पका सकते हैं। मैं यहाँ पर बचा हुआ जो तेल था 3 टेबलस्पून के करीब में, वो मैं इसमें डाल देती हूँ ताकि ये जो मिर्च है वो जल्दी से तेल में पक जाए और ये खाने के लिए तैयार हो जाए। वैसे तो ये 1 से 2 दिन में तैयार हो जाते हैं, लेकिन अगर धूप दिखाएंगे तो सिर्फ एक दिन में आप इसको खा सकते हैं। ये बिल्कुल तैयार है। किसी भी सूखे कंटेनर में रख के आप इसको स्टोर कर सकते हैं पूरे 1 साल तक। और जितना टेस्टी ये दिख रहा है उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है ये, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और दोनों में से कौन सा तरीका आपको सबसे अच्छा लगा वो मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा।
और ट्राई करने के बाद अपने सुझाव भी कमेंट में दीजिएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी होगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आपने मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो मैंने नीचे लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाकर के आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन में बहुत बहुत सारे रेसिपीज़ के भी लिंक दिए हैं, नए नए अचार की भी रेसिपीज़ दी हैं, ज़रूर चेक करें और कमेंट में बताइए। फिर मिलती हूँ अगली एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.